सर वो चार दिन क्या हुआ मेरे साथ वो मैं नहीं कह सकती हूँ, नहीं बता सकती। वो हर लड़की के लिए बहुत बुरे होंगे जो मैंने उस चार दिन में झेला है। नहीं कहना।
प्रियंका गांधी की कांग्रेस की तरफ से आपकी बहन नेहा तिवारी कल्याणपुर से चुनाव भी लड़ी थी विधानसभा के, हालांकि वो जीत नहीं पाई हैं। तो अब लगता है जीवन में कभी इस तरह का किसी पार्टी से कोई ऑफर आया तो जो खुशी है वो राजनीतिक नेता बन के भी अपने न्याय के लिए लड़ सकती है।
सर मैंने भी इस बारे में सोचा नहीं है, बहुत बड़ा जीवन है मेरा अभी, बहुत स्ट्रगल करना है। और रही बात पॉलिटिक्स की तो आगे देखा जाएगा क्या करना है। ना मैं अपराधी हूँ और रही बात वो अमर दुबे की वाइफ और अब मतलब हर एक चीज़ मैं अपने वो ढाई साल में जो जो मेरे पास टैग लगा है मैं उन सबसे खुद को दूर करना चाहती हूँ और एक माँ की बेटी बनना चाहती हूँ। अभी तो इंटर कंप्लीट करना है। वैसे सबसे मैं कह रही हूँ मुझे लॉयर ही बनना है, अपने शिवाकांत दीक्षित जैसा। वो बहुत ही टैलेंटेड लॉयर हैं, उन्होंने मेरे लिए बहुत फाइट की है, तो मैं उनसे बहुत ज़्यादा थैंक्स कहना चाहती हूँ। इनफैक्ट आप सबसे भी थैंक्स है मेरा, पर उन्होंने मेरे लिए बहुत लड़ा है।
दो जुलाई 2020 की कानपुर में Bikru Kand और विकास दुबे आरोपित, ये सारी दुनिया ने देखा, सारी दुनिया ने जाना, मीडिया के सुर्खियां बना। लेकिन इस कांड में एक और लड़की थी जो विकास दुबे के शागिर्द अमर दुबे की पत्नी थी, खुशी। तीन दिन की दुल्हन जो दो साल छः महीने जेल से काट के अब बाहर आई है। दो साल छः महीने में तीन दिन की दुल्हन ने क्या दर्द उठाया, क्या फीलिंग की, क्या महसूस किया, ये जानने के लिए, ये समझने के लिए और दुनिया को समझाने के लिए खुशी दुबे के साथ हम हैं। वो अपनी माँ के साथ बैठी हुई है। कोई बेटी जब माँ के साथ बैठी होती है तो अपने को ज़्यादा सिक्योर महसूस करती है। लेकिन खुशी पूछते हैं कि जब इतने दो साल छः महीने जेल में आपने काटे, किस दौर से गुजरी और आप निकल के आई तो क्या कहना है?
सर वो तीस महीने बहुत मुश्किल से कटे हैं मेरे। एक एक दिन मेरा नहीं कटता था, एक एक रातें नहीं कटी हैं और आज फाइनली बाहर हूँ तो बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ अपने आप में।
तीस महीने बड़ा लंबा सफ़र होता है। इस दौर में किस किस तरह से लोगों से सबाका पड़ा, क्या क्या महसूस किया, कभी सोचा था कि निकल पाएंगे कि नहीं?
सर वो जिस दिन से जेल गए थे उस दिन से एक अंदर से एहसास था कि हमेशा मतलब सच की जीत होती है, तो मैं कहीं ना कहीं से बाहर तो जाना ही है मुझे, आज नहीं कल जाना है। और रही बात जेल की, तो कुछ अच्छे इंसान मिले, कुछ बुरे, जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है।
अच्छा, एक बात कहते हैं, जिस वजह से तीस महीने जेल आपको काटने पड़े, दो जुलाई की वो रात, क्या महसूस, क्या हो रहा था उसमें, किस दिन क्या हुआ था, क्या महसूस किया, क्या देखा जिसकी वजह से आपको जीवन में काली अंधेरी रात आई?
सर वो दो तारीख की रात मुझे नहीं पता वो क्या हुआ था उस दिन। हालांकि रात में इतना सब मैटर हुआ, मैं तो सो रही थी। दूसरे दिन पुलिस वाले आए, उनसे मैंने पूछा भी मैं मायके चली जाऊँ अपने, तो उन्होंने कहा नहीं तुम मायके मत जाओ और यहीं रहो, जो पूछने आए तुम नॉर्मली ऐसे ही जो तुम्हें पता है तो वो बता देना। तो अ, मैं भी रुक गई कि चलो ठीक है, उन्होंने बोला है तो मैं उनकी बातों को, उनकी बातों का पालन करूँ। और सडन चार तारीख को मुझे ले गए साथ में कि बयान दर्ज करना है, उसके बाद मैं तुम्हें सेफ्टी, खुद सेफ्टी देकर तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँगा। और चार दिन थाने में रही हूँ, वो चार दिन मेरे बहुत बुरे बीते हैं, बहुत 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 बुरा लगता है वो सोच के। और आठ तारीख को जेल भेज दिया, बस इतना ही है।
वो चार दिन आप कह रहे हैं बहुत बुरे लगते हैं, चार दिन में क्या दर्द हुआ? मारपीट की पुलिस ने, हिंसा की, आपको प्रताड़ित किया, क्या किया?
सर वो चार दिन क्या हुआ मेरे साथ वो मैं नहीं कह सकती हूँ, नहीं बता सकती। वो हर लड़की के लिए बहुत बुरे होंगे जो मैंने उस चार दिन में झेला है, बस इतना ही कहना है।
पुलिस पे बड़ा एक तरीके से आप रहे, एक, एक तरह नाराजगी है पुलिस के प्रति। अब पुलिस ने आपके घर पे कैमरे भी लगाए हैं, आपको हर हफ्ते के एक पहले दिन हाजिरी देने भी जाना है, तो ये प्रक्रिया क्या आपको लगता है कि आपको कुछ और प्रॉब्लम कर रही है?
नहीं, अगर उन्होंने बोला है कि हर हफ्ते मुझे थाने में अपनी अटेंडेंस लगानी है तो ठीक है, मैं उनकी नियमों का पालन करना चाहूँगी। और रही बात वो कैमरास की, तो मुझे लगता है वो बहुत गलत किया है। वो कुछ प्राइवेसी होती है हमारे लिए और वो हमारी फैमिली के लिए प्राइवेसी होनी चाहिए। इनफैक्ट गली में काफ़ी लोग रहते हैं जिन्हें अनकंफर्टेबल फील हो रहा है उन कैमरोज़ की वजह से। और इतना ही था तो मेरे लिए एक सिक्योरिटी दे देते और लाइक गार्ड दे देते। सो बस इतना ही है।
अच्छा, खुशी दुबे के बारे में पूछें तो जब आप जेल में थीं, विधानसभा चुनाव से पहले प्रियंका गांधी ने भी आपके लिए ट्वीट किया था, बीएसपी की तरफ सतीश मिश्रा ने ब्राह्मण सम्मेलन किया था, अखिलेश सिंह ने भी ट्वीट किया था, संजय सिंह भी आए थे। इन राजनीतिक दलों से छूटने के बाद आपसे किसी ने संपर्क किया?
अ, अभी तो ऐसा कुछ नहीं है और सबका धन्यवाद है, इनफैक्ट प्रियंका मैम का, संजय भैया का और हर एक पार्टी का धन्यवाद करना चाहूँगी। सबका धन्यवाद है, आप लोगों का भी बहुत बहुत समर्थन रहा है मेरे साथ में। तो आज बैठी हूँ, आप सबकी वजह से बैठी हूँ और उम्मीद है आप लोग ऐसे ही मेरा साथ देंगे और आगे मैं बाइज़्ज़त बरी होंगी।
अच्छा, प्रियंका गांधी की कांग्रेस की तरफ से आपकी बहन नेहा तिवारी कल्याणपुर से चुनाव भी लड़ी थी विधानसभा के, हालांकि वो जीत नहीं पाई। तो अब लगता है जीवन में कभी इस तरह का किसी पार्टी से कोई ऑफर आया तो जो खुशी है वो राजनीतिक नेता बन के भी अपने न्याय के लिए लड़ सकती है?
सर मैंने भी इस बारे में सोचा नहीं है, बहुत बड़ा जीवन है मेरा अभी, बहुत स्ट्रगल करना है। और रही बात पॉलिटिक्स की तो आगे देखा जाएगा क्या करना है। फिर।
इन नेताओं में सबसे ज़्यादा किसको पसंद करती हैं?
सबने मेरे लिए स्टैंड लिया है, लड़ाई करी है, तो मुझे सब पसंद है। और आगे तो फिर वक्त ही बताएगा।
अच्छा, पुलिस के बारे में कहते हैं कि उत्तर प्रदेश पुलिस चारों तरफ आपको मतलब पूरे देश में डंका पड़ता है कि यूपी पुलिस बहुत अच्छी है, मतलब न्याय करती है लोगों अपराधियों पे शिकंजा कसती है, तो आपको ये अनुभव कैसा लगता है?
अ, इस कांड से पहले मैं भी बहुत प्राउड करती थी। अ, मैं देखती थी पुलिस वालों को तो मुझे भी बहुत गर्व फील होता था कि चलो कुछ तो है, मुझे भी शायद देख के स्ट्रॉन्ग फीलिंग आती थी। पर इस केस के बाद मैं थोड़ा नाराज़ हूँ पुलिस से कि उन्होंने जो किया मेरे साथ गलत किया है। तो बस।
अच्छा, खुशी दुबे की अब क्या पहचान मानी जाए? अमर दुबे की पत्नी, दो तीन दिन की दुल्हन, या पुलिस के रिकॉर्ड के अनुसार जिसे आप अपराधी बनाई गई हैं, गैंगस्टर बनाई गई हैं, ये माना जाए, या एक वो लड़की जो अपनी माँ की बेटी है अपना भविष्य बनाना चाहती है, क्या पहचान रखना चाहती है इस खुशी?
सर ना ना मैं अपराधी हूँ और रही बात वो अमर दुबे की वाइफ और अब मतलब हर एक चीज़ मैं अपने वो ढाई साल में जो जो मेरे पास टैग लगा है मैं उन सबसे खुद को दूर करना चाहती हूँ और एक माँ की बेटी बन के रहना चाहती हूँ।
मतलब अमर दुबे की पत्नी वाली छाया से हटना चाहती हैं।
बिल्कुल, खुद की पहचान बनाना चाहती हूँ। मेरा सपना था कि मैं भी एक पहुँच ऊँची पहुँच पे हूँ, मेरे भी कुछ लोग मुझे पहचाने जाने अच्छी तरह से, इनफैक्ट इस तरह नहीं जिस तरह लोग मुझे जान रहे हैं। भरोसा है कि मैं उन्हें उसी तरह दिखाना चाहूँगी जैसी मैं हूँ।
खुशी पढ़ाई करेगी, क्या बनेगी, क्या करना चाहती है, क्या बनेगी, कैसे पैरवी करेगी अपनी?
अभी तो इंटर कंप्लीट करना है। वैसे सबसे मैं कह रही हूँ मुझे लॉयर ही बनना है, अपने शिवाकांत दीक्षित जैसा। वो बहुत ही टैलेंटेड लॉयर हैं, उन्होंने मेरे लिए बहुत फाइट की है, तो मैं उनसे बहुत ज़्यादा थैंक्स कहना चाहती हूँ। इनफैक्ट आप सबसे भी थैंक्स है मेरा, और उन्होंने मेरे लिए बहुत लड़ा है, बहुत लड़ाई की है उन्होंने मेरे लिए।
अच्छा, एक बात पूछें कि मतलब जितना जो आपके सब ये जीवन में काला अंधेरा आया है इस तरह से, तो क्या आपको पहले पता नहीं था कि अमर दुबे अपराधी है या विकास दुबे अपराधी उस घर में आप जा रही हैं?
सर अगर ये पता होता तो कोई भी लड़की जानबूझ के ऐसा नहीं करती और मेरे पास भी शायद कुछ मुसी मतलब कुछ चीज़ें थीं जो मैं ज़ाहिर नहीं कर सकती हूँ कि उस शादी वो कैसे हुई, क्या हुआ। और रही बात अंधेरे की, तो हर एक काली रात के बाद सुबह उजाला होता ही है, तो वो अब उजाला हो गया है। वक्त है कि मैं अपना नाम बनाऊँ और अच्छी किरणों के साथ में उज्जवल भविष्य होना चाहिए मेरा।
देश की कुछ ऐसी लड़कियाँ हैं जो इस तरह से, जैसे अमर दुबे एक हिस्ट्री शीटर था, अपराधी था, हैं, उसके साथ मैरिज हो गई थी, आप कह रही हैं कि बताना नहीं चाहते, हो सकता है उसमें कोई सच्चाई रही हो, आप नहीं बताना चाहती, ठीक है, लेकिन क्या लगता है कुछ लड़कियों के लिए कहना चाहती हैं जो इस तरह से कुछ मैरिज हो जाती है, उसके बाद ऐसे घरों में पहुंच जाती हैं जो अपराधी तत्व हैं, उसके बाद लड़की की ज़िंदगी एकदम दुरूह हो जाती है, क्या कहना चाहेंगे?
उन्हें भी अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए। हालांकि जैसे अभी मैं तीस महीने में तो नहीं ले पाई, लेकिन अब मैं अपने लिए स्टैंड लूँगी, अपने लिए लड़ूँगी कि जिस तरह मुझे दिखाया गया है मैं उससे अपने अपने आप की छवि बहुत अलग करना चाहती हूँ। ना ही मैं टेररिस्ट हूँ, ना ही मैं क्रिमिनल हूँ। मैं एक नॉर्मल लो क्वालिटी से मतलब लो फैमिली से बिलोंग होती हूँ, तो बस मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, तो पर सोच बहुत ऊंची है हमारी, बस उस सोच पे पहुँचना है ऊपर।
खुशी कुछ उदास लग रही है, लेकिन वो खुशी जो शादी वाले दिन वीडियो डांस कर रही थी अपने शादी के दिन, उसके बाद जेल में भी डांस कर रही थी ढंग से, खुशी उस रूप में कैसे आ पाएगी?
सर वो शादी का डांस जो है वो मेरे लिए फांसी का फंदा बन गया है, शायद मैं उसी वजह से आज यहाँ हूँ। शादी एक ही बार होती है सर, सबकी होती है, तो जब हो रही थी, चाहे वो जिस सिचुएशन में हो रही हो, तो मैंने भी सोचा ठीक है अब जो है वो है, तो इसे भी अपनाना ज़रूरी है। तो मैं भी थोड़ा खुश हुई थी, मुझे नहीं पता था मेरी खुशी का इतना बड़ा परिणाम मुझे इस तरह मिलेगा। और डांस का मैं बचपन से शौकीन रही हूँ, मैं डांस की एनर्जेटिक रही हूँ मैं, और भविष्य मैंने डांस में देखा था पहले, पर ठीक है सर।
क्या आप खुशी उस तरह के फिर डांस कर रही?
सर बिल्कुल वैसे ही रहूँगी जैसे पहले थी, मुझमें कोई बदलाव नहीं होगा किसी भी तरह का।
अच्छा, इस घटना की शुरुआत हुई थी, कहते हैं मरना किसी का भी बुरा होता है। अब जैसे अमर दुबे मरा, उसका भी दुख हो रहा आपको। आठ पुलिसकर्मी मारे गए थे वहाँ पे, तो उनके लिए भी आप मानती हैं कि दुख है कुछ?
सर वो आठ पुलिसकर्मी किसी के भाई थे, किसी के बेटे थे, इनफैक्ट किसी के पति थे, तो बुरा बहुत लगता है। हालांकि मेरा भी हस्बैंड था वो, वो भी गए हैं तो मुझे बहुत बुरा लगा है। तो उनकी फैमिली से भी मैं समझ सकती हूँ उन्हें कितना बुरा लग रहा होगा ये सोचकर, पर किसी की सज, किसी की गलतियों की सज़ा किसी और को तो नहीं मिलनी चाहिए।
ये है वो खुशी जिसकी उम्र अभी कुछ ही दिनों पहले बालिग श्रेणी में आई है। उस उम्र में जब लड़कियां स्कूल की क्लास में अपनी अटेंडेंस रखती हैं, उस उम्र में इसकी शादी हो गई थी। शादी के बाद दो दिन बाद ही वो गैंगस्टर भी बन गई, आठ दिन बाद जेल चली गई और नौ दिन बाद विधवा भी हो गई। तीस महीने बाद अब रिहा होकर आई है। अब ये खुशी दावा कर रही कि वो अपनी नई पहचान बनाएगी। इन पहचानों से इतर खुशी की अगली पहचान क्या होगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन एक सवाल भी है कि एक लड़की जो सिर्फ तीन दिन पहले दुल्हन बन के घर में गई हो, इस तीस महीनों में जिस तरह के उसने उतार चढ़ाव अपनी ज़िंदगी में देखे हैं, पुलिस का सामना किया है, उसका दर्द क्या कोई महसूस कर पाएगा? रंजय सिंह।